आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं रचना बंसल। Shahrukh Khan के अगर आप फैन हैं तो अब तक आप पठान देख चुके होंगे, या फिर अगर अभी तक वक्त नहीं लग पा रहा होगा तो प्लानिंग कर रहे होंगे कि, कि आप पठान देख लें। Shahrukh Khan की फिल्म Pathaan Box Office पर कमाल कर रही है, बड़े पर्दे पर धमाल कर रही है और ये धमाल ऐसा है कि बॉलीवुड की हिंदी फिल्मों में कमाई के मामले में पठान सबसे आगे चली गई है। अभी मैं देख रही थी करीब 10 दिन में सात सौ उनतीस करोड़ की कमाई फिल्म पठान कर चुकी है। वर्ल्ड वाइड कलेक्शन लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और साथ ही साथ दंगल जो इस रेस में अभी तक सबसे आगे थी कमाई के मामले में, उस दंगल फिल्म को भी, यानी कि आमिर खान की फिल्म दंगल को भी पठान ने पीछे छोड़ दिया है। जो लोग फिल्म देखकर आ रहे हैं वो बेहद खुश नजर आ रहे हैं और वो बता रहे हैं कि फिल्म में किस तरीके से काम किया गया है, क्या हमें अच्छा लगा है, क्या हमें अट्रैक्टिव लगा है और क्या था जो वहां पहुंचकर हमें सरप्राइज मिला है। सरप्राइज यानी कि सलमान खान की उसमें एंट्री हुई है, Shahrukh Khan एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात ये, चूंकि देशभक्ति लोग पसंद करते हैं और देश के लिए मर मिटने वाली जो मूवीज होती हैं, देश के लिए डेडिकेटेड जो मूवीज होती हैं, वो अलग तरीके से असर करती हैं, लोगों को देशभक्ति की भावना से जोड़ती भी हैं। शाहरुख का भी यही स्टाइल स्टाइल मूवी में नजर आ रहा है। साथ ही साथ आप, आपने देखा होगा बॉलीवुड हीरोइंस जो कहा जाता है कि या तो मेकअप करती हैं, अच्छे से तैयार होती हैं, कुछ गानों में वो डांस कर लेती हैं और इतनी भर भूमिका उनकी होती है, लेकिन Deepika Padukone ने अच्छे खासे एक्शन सीन्स पठान में किए हैं। यहाँ भरपूर मौका Deepika Padukone को भी दिया गया है। Shahrukh Khan यहाँ फाइट करते हुए नजर आ रहे हैं। John Abraham का अपना अलग मजबूत एक किरदार है। तीनों अभिनय के मामले में बहुत ज्यादा बेहतर नजर आ रहे हैं और जो जो लोग भी फिल्म देखकर आ रहे हैं वो इस फिल्म की तारीफ कर रहे हैं। लेकिन सरप्राइजिंगली वहां सलमान खान की एंट्री होना, थिएटर में जो लोग रहते हैं वो शाउट करने लगते हैं, वो एक्साइटमेंट के चलते चीखने लगते हैं और अब बड़े खुश नजर आते हैं। सलमान खान और Shahrukh Khan की जोड़ी यूं तो पहले से भी पसंद की जाती रही है और अब बर्थडे जब सलमान खान का था, कैसे शाहरुख मिलने गए थे, वो तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर और ख़ासतौर से फैंस ने, जो खान के फैंस हैं, उन लोगों ने बड़ी पसंद की थी। ऐसे में पठान अभिनय के मामले में, एक्शन के मामले में, पिक्चराइजेशन के मामले में, शूट के मामले में, व्यू के मामले में बड़े पर्दे पर कमाल पर कमाल कर रही है। नए रिकॉर्ड्स और बनाने होंगे ऐसा लग रहा है। अगर 10 दिन में वो दंगल को पीछे छोड़ रही है और बॉलीवुड में हिंदी फिल्मों में कमाई के मामले में जब सबसे आगे चल रही है, तो मुझे लग रहा है कि आगे और कुछ रिकॉर्ड अपने नाम करने होंगे। अभी बड़े पर्दे पर कमाल कर रही है, अभी कुछ दिन और बड़े पर्दे पर लगी रहेगी। लेकिन हाँ, बाहुबली 2 और KGF 2 से अभी भी पठान पीछे है। ऐसे में पठान के फैंस यानी कि Shahrukh Khan के फैंस यही उम्मीद कर सकते हैं कि फिल्म का भले ही कितना विरोध हुआ हो, भले ही बॉयकॉट पठान के नाम से हैशटैग ट्रेंड करने की कोशिश भी हुई हो, कई लोग जुड़े भी, कई लोगों ने कहा भी कि हाँ ऐसा कीजिए, लेकिन इन सब के बावजूद ऐसा लग रहा है कि ये विरोध काम का साबित हुआ है Shahrukh Khan के लिए, उनकी मूवी के लिए। Shahrukh Khan का कमबैक उनके फैंस के लिए बड़ी खुशी लेकर आया है और जो जो फिल्म देखकर आ रहे हैं उनके चेहरे बड़े खिले हुए हैं। तो अगर अभी तक आपने प्लान नहीं किया है, प्लान कीजिए, फिल्म पठान देखिए, अपने रिव्यूज क्या हैं, अगर आप पठान देख चुके हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा।